हेलो फ्रेंट्स वेलकम अगेंटो माई यूट्यूब चैनल विचिज वरांसी व्लॉकर अराध्या सिस्टाइल और यह बन रहा है आई की खाजी और कैसे हैं आप सब कैसा आपका विकेंड प्लान है वैसे तो कहीं बाहर जाना नहीं है तो घर पर ही रहके प्लान करना में लो करना के परवल भिंडी और क्या कैसे थी सब कुछ तो अब बचा कौन सब्जीयो का राजा आलू तो आलू की बने की भाजी तो इस तरह के सालू की भाजी हम लो जो घर में जरनली तयार करते हैं बच्चों का फेरविट इसे हम एक तरह के से कह सकते हैं कि अगर सौस के साथ अब वह स्मार्ट हो गया और बोलते हैं ममा यह फ्रेंच फ्राइस नहीं है तो इस तरह के से बाजी हल्दी नमक डाल के बना लिए और अच्छा रगेगा फिर मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया चोटा सबसे तो खाने पीने के साथ बहुत जादा हम का एक्सपेरिमेंट नह तो उसे मैंने क्या किया कि चने का दाल भिंगा हो फिर बनाओ और सब कुछ करना पड़ता तो मुझे लगा कि यार इतना कौन करेगा खाने का भी बहुत मंता है तो मैंने चलो बेसन में ट्राइ करते हैं आखे चने की दाल को पीस के तो बेसन बनता अब जोब इसका प्रोसीजर हो इतना डिटेल में एक्स्पीरियंस रभी नहीं है कि बेसन और चने की दाल में गया रिफ्रेंस है मीशिर होना जो फीक दि जादा धूल रहें गया है टेस्ट्ट्रा रहाएं complications मुझ यह चावल को मिक्स कर दोली टेस्ट्रा तो बनता है कि मैंने बनाती है सालसुमा चावल पीस करके बनाती हैं तो अभी तो इतना मैं नहीं कर पारी हूं तो इसे लिए मैंने आटे गेहुं के चौह आटा होता है जनली इसका में रोटी खाते हैं उसी को मैंने लिया है और सिर्फ चार ही अभी बनाऊंगी देखंगी सही बन रहा है की नहीं अगर अ जल्दी आटा पसीजने लगता है तो चिपक जा रहा था तो कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आई और ऐसे जैसे आपका चछा चने को जो हमें बनाते चने का उसमें थोगा सा टाइम लगता अच्छा से बंद करना पड़ता है इसमें तो को ज्यादा मेहनत नहीं था तो इस जो फारा है उसे हम लोग इसमें डिप कर देंगे और मैंने फ्रेंट्स 25 मिनिट्स पकाया था और बहुत अच्छे से पका था फारा कोई ऐसाने तक ही कच्छा रह गया 25 मिनिट्स is sufficient बहुत केरफुली आपको इसे गरम पाली में डिप करना अधर्वाइस हाथ में चलने का अधर रहेगा फ्रेंस तो बेरी केरफूल और मैं जाता बरतन नहीं फसाना चाहती है अच्छली या तो इसे भगोने या फियाप कुकर में बिना उसके लीट को लगाया आपको इसको पकाना है मतलब इसको पकने देना सिटीविती ने लगानी है तो इस तरीके से 25 मिनिर सा में आप इसको पकांए और थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको बनने में और ये तकी तयार हो गया है किसी मैं निकाल लिया था और फिर इस आप इसे में कट करके आप इसको ऐसे था सकते हो ये पूरी देके से तयार हो चुका है अधर अधर्वाइस अकर आप चाहते हो तो आप इसे लिटिल बिट फ्राइ कर सकते हो देशी की में इसको अच्छी से तौजी रवरा डाल के फ्राइ करिये बहुत ही शान्दार टेस्ट आए कि और फ्रेंस क्योंकि बेसन है तो जब मैंने मिक्स पनाया था तो उसमें हींग एड किया था आप हींग लहसन यह सब जरूर करी हींग तो 100% बिट आप कर एगा तो इस तरीके से यह मैं इसको फ्राइ कर रहे हूं क्योंकि जब देखी रही हूँ कि ऐसा बना थी और भी थोड़ा सॉ और मेहनाथ कर देए को आफ्टर फ्राइय जब मैं इसको फ्राइक कर देख लेका फ्राइक्स कर देए रखते हैं अब तो वह चीज है कि हाँ यह अच्छा बना तो इसे ट्राइग कर सकते हैं बहुत जादा इसमें कोई चीज लगाएं नहीं सब कुछ आप एगर मौझूद है तो बस इस तरही के साथ बना के आप खा सकते हो खिला सकते हो जी को पसंद आप दुबारा बनागी कि ला सकते हो अधर्वाइस कुद के लिए तो आप हरका स्नाक्स के तोर पर बनाएं सकते हो तो यह हमारा तयार हो गया इससे मैं तवी पही तो क्वांटिटी बहुत कम है तो बहुत आप कुछ नहीं करना है हरका साथ को आप फ्राइए और सॉस के साथ तो माटो सॉस के साथ खाईए हुआ